दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपको Facebook में बोनस सेटअप का ऑप्शन मिल जाता है तो आप इसको सेटअप कैसे करेंगे। दोस्तों जैसे मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, देखिए मुझे बोनस सेटअप का ऑप्शन जो है मिल गया है। यदि आपको भी बोनस सेटअप का ऑप्शन जो है ये मिल गया है तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको सेटअप कैसे करेंगे। जैसे कि यहाँ पे बोल रहा है start earning with performance bonus, ये जो है दोस्तों ये परफॉर्मेंस के आधार पे आपको जो है बोनस देगा, ठीक है। यानी Facebook जो है वो परफॉर्मेंस के आधार पे बोनस देगा। आप किसी को भी क्लिक करेंगे, एड्स ऑन रील्स, स्टार्स या इन स्ट्रीम एड, सभी में आपको जो है सेटअप का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप जो है इसको सेटअप कैसे करेंगे। तो सेटअप करने के लिए दोस्तों कुछ नहीं करना है, बोनस के आगे जो सेटअप यहाँ पे लिखा हुआ है इसी में आपको कर देना है क्लिक। यहाँ पे परफॉर्मेंस का ऑप्शन आ जाएगा तो आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। यदि आपका Facebook में परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो Facebook जो है वो आपको ग्यारह सौ डॉलर तक का बोनस जो है दोस्तों वो देगा। देखिए यहाँ पे बोल रहा है मैक्सिमम बोनस आपको ग्यारह सौ डॉलर तक का मिलेगा। तो आपको गेट स्टार्टेड में नीचे जो लिखा हुआ है यहाँ पे गेट स्टार्टेड, यहाँ पे क्लिक करके इसको सेटअप करना पड़ेगा। जब तक आप इसको सेटअप नहीं करेंगे तब तक आपको बोनस नहीं मिलेगा। ये फीचर्स तो आपको मिल गया है, लेकिन जब तक आप इसको सेटअप नहीं करेंगे यानी कि चालू नहीं करेंगे तब तक आपको बोनस नहीं मिलेगा। तो आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके इसको सेटअप कर लेना है। तो जैसे ही यहाँ पे गेट स्टार्टेड करेंगे दोस्तों कुछ इस तरह यहाँ पे खुलेगा, बोलेगा सेलेक्ट योर बिजनेस इंफॉर्मेशन। तो यदि आपने पहले से Facebook में payout का अकाउंट बना लिया है दोस्तों, ये सब भर के यहाँ पे जो नाम आता है, डेट ऑफ बर्थ आता है, कंट्री आता है, ये सब डाल के यदि आपने पहले से payout का अकाउंट बना लिया है तो आपको जो है बार बार payout का अकाउंट नहीं बनाना है। यहाँ पे ऐड न्यू बिजनेस इन्फॉर्मेशन में क्लिक करके आपको यहाँ पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। यदि आपने पहले से जैसे कि इन स्ट्रीम एड हो गया या तो रील्स हो गया या स्टार हो गया उसका सेटअप किया हुआ है तो उसके बाद यहाँ पे टैक्स इन्फॉर्मेशन भरने के लिए बोलेगा तो आप यहाँ पे ऐड टैक्स इन्फो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। बार बार आपको payout का अकाउंट नहीं बनाना, बहुत सारे लोग बार बार बनाने लगते हैं। तो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ से आगे बढ़े में क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे आपका Facebook का आईडी और पासवर्ड यदि मांगे तो आप डाल के लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, गेट स्टार्टेड, टैक्स इन्फॉर्मेशन भरने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पे हम नो पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। मैं यूएस का सिटीजन नहीं हूँ, नो पे क्लिक कर देंगे। और नीचे वाले में भी आपको करना क्या है, नो पे ही क्लिक करना है, ठीक है। यस पे क्लिक आपको नहीं करना है, दोनों में आपको नो पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आपको बार बार जो है payout का अकाउंट बनाना नहीं है। बहुत सारे लोग बार बार payout का अकाउंट बनाने लगते हैं। जो पहले से बनाया गया अकाउंट रहता है दोस्तों उसी में आपको करना क्या है, सेटअप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं कर लेता हूँ इंडिया, टैक्स इन्फॉर्मेशन में भरने के बारे में बता रहा हूँ, यहाँ पे भरने के लिए बोल रहा है। तो चलिए यहाँ से हम कर देते हैं इंडिया। तो यहाँ पे मेरा नाम दिखा दिया, यहाँ पे कंट्री मैंने इंडिया कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर वाले में ही टिक करना है, I have none U S TIN में, ठीक है। यदि आप इसमें कर देंगे तो बहुत सारा डिटेल फिर भरने के लिए बोलेगा, तो हम यूएस का नहीं है, मतलब I have none U S TIN, ठीक है। तो इसमें टिक करके हमको करना क्या है दोस्तों, नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। तो जैसा ही नेक्स्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पे बोलेगा इंटर योर एड्रेस, और यहाँ पे हमारा सारा एड्रेस जो मैंने पहले से डाला हुआ रहेगा, मतलब पहले से जो payout अकाउंट में डाला हुआ रहेगा वही सारा मेरा यहाँ पे दिखा देगा। तो हमको करना क्या है दोस्तों, नेक्स्ट में क्लिक कर देना। उसके बाद मेरा यहाँ पे एड्रेस फिर से दिखा देगा, तो हम यहाँ पे अगेन सारा चीज़ चेक कर लेंगे और अगेन यहाँ नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। कंट्री में यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे हम कंट्री अपना सेलेक्ट कर लेंगे इंडिया। तो यहाँ पे आपका जो भी कंट्री हो उसे आप जो है सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो मैं इंडिया कर देता हूँ जल्दी से। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों हम करेंगे क्या, यहाँ नीचे से नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक और नया पेज आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आ गया है, तो हम थोड़ा सा नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए और यहाँ पे चेक कर देंगे और यहाँ पे सिग्नेचर करना है, ठीक है। सिग्नेचर में आपको अपना नाम ही लिखना है, जिस नाम से आप payout अकाउंट बनाए हुए रहेंगे वही नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। डेट ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, सारा यहाँ पे दिखा देगा, बोल देगा एक बार आप जो है रिव्यू कर लीजिए। तो यहाँ पे आप जो है सारा डिटेल अच्छे से पढ़ लीजिए। यदि आपने पहले से payout अकाउंट बनाया हुआ रहेगा तो आपको पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, आप जो है केवल एक बार ऊपर ऊपर से चेक करके यहाँ पे सबमिट फॉर्म पे क्लिक कर दीजिए। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आपके हर बार अलग अलग, जैसे कि Facebook करता क्या है कि इन स्ट्रीम एड हो गया, फिर स्टार्स हो गया, उसके बाद एड्स ऑन रील्स हो गया, ये सारा सेटअप देता है। बहुत सारे लोग बार बार payout का अकाउंट बनाने लगते हैं, तो आपको बार बार payout का अकाउंट नहीं बनाना है, ठीक है। एक ही बार बनाना है और उसी payout अकाउंट से सारे अकाउंट को लिंक करते ही चले जाना है। तो यहाँ पे मेरा सारा डिटेल दिखा रहा है, तो चलिए नेक्स्ट कर देते हैं। यहाँ पे गोल गोल घूम रहा है, अभी तुरंत यहाँ पे सारा चीज़ जो है वो सबमिट हो जाएगा। देखिए सक्सेस हो गया, बोल दिया success, you are in the performance bonus program, मतलब कि मुझे अब यह जो फीचर्स है दोस्तों यह मिल गया, इसका सेटअप मैंने कंप्लीट कर लिया। तो अब क्या बोल रहा है कि अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, क्रिएट और शेयर करना। आप जो भी बनाते हैं उसको क्रिएट कीजिए और शेयर कीजिए। उसके बाद क्या आप अपने अर्निंग को ट्रैक भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। उसके बाद क्या है, बोल रहा है कि ग्यारह सौ तक का आपको मैक्सिमम जो है वो बोनस दिया जाएगा आपके परफॉर्मेंस के आधार पे। तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जो है बोनस मिला या नहीं मिला, सारा चीज़ यहाँ से आप जो है दोस्तों चेक कर सकते हैं। और यदि आपने दोस्तों सारा चीज़ गलती से क्लोज कर दिया तो भी आपको टेंशन नहीं लेना है, अपने प्रोफाइल में क्लिक करना है, सी डैशबोर्ड में क्लिक करना है, उसके बाद आपको मोनेटाइजेशन में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो बोनस जो पहले यहाँ पे सेटअप लिख रहा था, यहाँ पे सेटअप कंप्लीट दिखा देगा।
तो बोनस में आपको करना क्या है, क्लिक कर देना है। परफॉर्मेंस में आपको जो है क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपको जो है बोनस मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। यहाँ से सारा चीज़ आप जो है चेक कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको बोनस का फीचर्स नहीं मिला है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि आप जो है इस फीचर्स को कैसे ले सकते हैं, यानी कि इसका क्राइटेरिया क्या है, सारा चीज़ डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। इस वीडियो में मैंने सेटअप करने के बारे में बता दिया कि आपको इसको सेटअप कैसे करना, आपको बार बार payout का अकाउंट नहीं बनाना है। जो स्टार्स हो गया, एड्स ऑन रील्स हो गया, इन स्ट्रीम एड हो गया, इनका सेटअप करते समय जो मैंने payout का अकाउंट बनाया था या आप जो बनाए हुए रहेंगे उसी अकाउंट से आपको इसको भी सेटअप कर देना। आपको बार बार payout का अकाउंट नहीं बनाना। बहुत सारे लोग बार बार payout का अकाउंट बनाने लगते हैं, यही गलती कर देते हैं। आपको एक ही अकाउंट बनाना है और उसी payout के अकाउंट से सभी को, स्टार्स को, एड्स ऑन रील्स को, इन स्ट्रीम एड को और बोनस को, सभी को उसी अकाउंट से आपको करना क्या है दोस्तों, सेटअप कर देना है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। दोस्तों यदि आपको बोनस का फीचर्स मिल गया है तो आप जो है इसको सेटअप कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.